नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में मॉब लिंचिंग करने वालों को सश्रम आजीवन कैद के साथ 25 लाख तक जुर्माना। झारखंड की हेमंत सरकार ने मॉब लिंचिंग पर लगाम लगाने के लिए भीड़ हिंसा एवं भीड़ लिंचिंग निवारण विधेयक का मसौदा तैयार किया था, जो सदन में मंगलवार को विधेयक पारित हो गया। आपको बता दें कि तैयार मसौदे के अनुसार मॉब लिंचिंग के दोषी को सश्रम आजीवन कारावास और 25 लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकेगा। इसके तहत दो या दो से अधिक व्यक्तियों के समूह द्वारा धर्म, वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान, भाषा, आहार, व्यवहार, लैंगिक, राजनीतिक संबद्धता, नस्ल अथवा किसी अन्य आधार पर किसी को लिंच करने के लिए भीड़ को उकसाने का आरोप सिद्ध होने पर इसके तहत सजा मिल सकती है। शीतलहर पर येलो अलर्ट जारी, छात्रा की मौत। उत्तर पश्चिम से आ रही सर्द हवाओं के चलते झारखंड शीतलहर की चपेट में है। बता दें पूरे राज्य में तापमान तेजी से गिरा। मैक्लुस्कीगंज समेत कई इलाकों में पारा दो डिग्री से नीचे आ गया है। बता दें मंगलवार को यही स्थिति बनी रही। इसके लिए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं स्वास्थ्य विभाग ने भी अलर्ट का साथ निर्देश भी जारी किए हैं। विभाग ने लोगों से यथासंभव बाहर निकलने से बचने की सलाह दी है। इस बीच ठंड से सोमवार को हजारीबाग में दसवीं की छात्रा की मौत हो गई। कड़ाके की ठंड में हीटर का आनंद ले रहे बाघ, शेर व सांप। कड़ाके की ठंड को देखते हुए झारखंड के रांची जिले के ओरमांझी स्थित चकला के भगवान बिरसा जैविक उद्यान यानी ओरमांझी पार्क में वन प्राणियों की सुरक्षा व ठंड से बचाव के लिए मुकम्मल व्यवस्था की गई है। बता दें हाथी को ठंड से बचाने के लिए बाड़ा के पास अलाव की व्यवस्था की गई है, जबकि रात में शेड में बैठने के लिए पुआल बिछाया गया है। बाघ, शेर, तेंदुआ, भालू के रात्रि विश्राम शेड में रूम हीटर की व्यवस्था की गई है। वहीं सांप घर में सांपों की सुरक्षा के लिए केबिन में कंबल, गद्दा, रूम हीटर लगाया गया है। बता दें घड़ियाल और मगरमच्छ रोजाना नाद से बाहर निकलकर दिन में धूप ले रहे हैं। आपको बता दें कि उद्यान में कुल छियासी प्रजाति के चौदह सौ अंठानवे वन प्राणी हैं। देश का इकलौता मंदिर अंजन धाम गुमला में। झारखंड के गुमला जिले से 21 किलोमीटर दूर अंजन धाम मनोरंजन के लिए अच्छी जगह है। बता दें घने जंगल व पहाड़ इस क्षेत्र की सुंदरता बढ़ाते हैं। भगवान हनुमान का जन्म यहाँ होने के कारण यह विश्व विख्यात है। यहाँ माता अंजनी के गर्भ से भगवान हनुमान का जन्म हुआ था। बता दें इस वजह से इसकी ख्याति दूर दूर तक है। यहाँ देखने के लिए कई प्राचीन धरोहर हैं।
पहाड़ की चोटी पर भगवान हनुमान का मंदिर है। यह पूरे देश में पहला मंदिर है जहां माता अंजनी की गोद में भगवान हनुमान बैठे हुए हैं। बता दें, यहाँ की हसीन वादियाँ दिल को रोमांचित करती है। इस क्षेत्र के लोग आज भी खुद को हनुमान का वंशज मानते हैं। जेपीएससी का अर्थी जुलूस निकालकर जताया विरोध। झारखंड लोक सेवा आयोग की परीक्षा में कथित धांधली का आरोप लगाते हुए परीक्षार्थी पिछले कई दिनों से आंदोलन कर रहे हैं। बता दें, राजधानी रांची में उनका धरना भी, भी जारी है। पिछले दिनों इन परीक्षार्थियों को आधी रात पुलिस ने उठाकर ओरमांझी भेज दिया था। इस परीक्षा में धांधली की बात कहते हुए भारतीय जनता पार्टी के विधायकों ने भी सदन में जोरदार हंगामा किया है। बता दें, पिछले तीन दिनों से विधानसभा की कार्यवाही के दौरान भारतीय जनता पार्टी के विधायक हंगामा कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के विधायकों का भी आरोप है कि जानबूझकर इस परीक्षा में गड़बड़ी की गई है। बता दें, इसीलिए इस परीक्षा की जांच सीबीआई से होनी चाहिए। पेट्रोल पंप हड़ताल से झारखंड में 55 करोड़ का कारोबार हुआ प्रभावित। झारखंड सरकार द्वारा अवैध घोषित किए जाने के बावजूद मंगलवार को झारखंड के हर जिले में पेट्रोल पंप हड़ताल पर रहे। बता दें, 12 घंटे की इस हड़ताल के कारण 55 करोड़ से अधिक का कारोबार प्रभावित हुआ है। यह दावा झारखंड पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने किया है। जेपीडीए ने 3 दिसंबर को झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव को ज्ञापन देकर झारखंड में डीजल पर वैट की दर 22% से घटाकर 17% करने की मांग की थी। इसके अलावा डीजल और पेट्रोल मद में सरकारी बकाया भुगतान करने तथा बायोडीजल में मिलावट रोकने के लिए ठोस पहल करने की मांग की गई थी। बता दें, इस हड़ताल से झारखंड में जहां 55 करोड़ रुपए से भी अधिक का कारोबार प्रभावित हुआ है, लगभग अंठावन लाख लीटर पेट्रोल और डीजल की बिक्री प्रभावित होने की बात कही गई है। पेट्रोल 21 लाख लीटर और डीजल 37 लाख लीटर बिक्री नहीं होने का दावा किया गया। इस हड़ताल से झारखंड सरकार को वैट मद में साढ़े दस करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है। मुख्यमंत्री ने वन महोत्सव 2021 पर आधारित पुस्तक स्मारिका का विमोचन किया। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने झारखंड विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में मंगलवार को बहत्तरवां वन महोत्सव 2021 पर आधारित पुस्तक स्मारिका एवं वन महोत्सव 2021 की स्थल विवरणी का विमोचन किया। इस स्मारिका में मंत्रियों, सांसदों, विधायकों एवं अन्य जनप्रतिनिधियों द्वारा दिए गए वृक्षारोपण से संबंधित तस्वीरों का संकलन है। पचपन हजार तीन सौ सात आयोग लाभुकों ने राशन कार्ड किया सरेंडर। झारखंड में पिछले दो साल में पचपन हजार तीन सौ सात आयोग लाभुकों ने राशन कार्ड सरेंडर किया है। वित्तीय वर्ष 2020-21 और 21-22 में ये राशन कार्ड सरेंडर किए गए हैं। बता दें, शीतकालीन सत्र में झामुमो विधायक सुदिव्य कुमार के प्रश्न पर खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने यह जानकारी दी।
मंत्री डॉक्टर उरांव ने कहा कि विभाग द्वारा लगातार प्रचार प्रसार कर आयोग लाभार्थियों से राशन कार्ड लौटाने के लिए जागरूकता का काम किया जा रहा है। राशन कार्ड सरेंडर करने की अंतिम तिथि 30 नवंबर 2021 तक निर्धारित थी। उन्होंने कहा है कि आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत लाभार्थियों को राशन कार्ड सरेंडर करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। शीतलहर का कहर, लक्षणों को नजरअंदाज करना पड़ेगा भारी। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के संभावित खतरे के बीच अब राज्य में शीतलहर का खतरा मंडराने लगा है। बता दें, राज्य में लगातार गिरते तापमान को लेकर एनडीएमए ने राज्य सरकार को आगाह करते हुए एडवाइजरी जारी की है, जिसके बाद राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक रमेश घोलप ने अलर्ट जारी किया है। अभियान निदेशक ने राज्य के सभी उपायुक्तों को शीतलहर को लेकर सतर्कता व एहतियाती उपायों के साथ साथ लोगों को इससे बचने के लिए जागरूकता के उपाय करने के निर्देश दिए। शीतलहर का सबसे ज़्यादा असर बेघर, बुजुर्ग, बीमार बच्चे, गर्भवती व धात्री महिलाओं के अलावा बाहर काम करने वाले कामगार व किसानों को हो सकता है। झारखंड में कोरोना के बत्तीस नए केस मिले हैं, जबकि सत्रह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ बासठ है। भारत में पाँच हज़ार तीन सौ छब्बीस नए केस मिले हैं, जबकि आठ हज़ार एक सौ तैंतालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सतहत्तर हज़ार सात सौ निन्यानवे है। झारखंड में डायन कुप्रथा खत्म करने का संकल्प। झारखंड में डायन कुप्रथा को खत्म करने के उद्देश्य से गरिमा परियोजना गांव-गांव जाकर ग्रामीणों को जागरूक कर रही है। इस कड़ी में राजधानी रांची के सर्ड में दो दिवसीय कार्यशाला का आयोजन हुआ। इस मौके पर झारखंड हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन ने डायन कुप्रथा जड़ से खत्म करने के लिए हर गांव में एक छुटनी देवी की जरूरत पर बल दिया। वहीं गांव-गांव में स्कूली बच्चों को जागरूकता एम्बेसडर के रूप में तैयार करना चाहिए। इस अवसर पर डायन कुप्रथा की पीड़ित महिलाओं के मुख्य धारा में जोड़ने की कहानियां के संग्रह पर गरिमा पुस्तिका का विमोचन किया। वहीं मुख्य अतिथि ने सर्ड कैंपस में पौधारोपण भी किए। कोडरमा में फिर बारह संक्रमित मिले। कोडरमा जिले में कोरोना संक्रमण के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। मंगलवार को एक बार फिर बारह नए मरीजों की पहचान हुई है। सोमवार को भी इतने ही मरीज संक्रमित मिले थे। दूसरी तरफ जिले भर में कोरोना गाइडलाइन की लगातार धज्जियां उड़ती दिख रही है। बता दें, हॉट बाजार से लेकर कार्यस्थलों, राजनीतिक कार्यक्रमों में अधिकतर लोगों के ना तो मास्क नजर आ रहे हैं और न ही सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन सुनिश्चित हो रहा है।
नर्सिंग और बीएससी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा का परिणाम जारी। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने नर्सिंग प्रवेश परीक्षा तथा बीएससी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया है। साथ ही दोनों पाठ्यक्रमों में नामांकन के लिए काउंसलिंग की तिथियां तय कर दी है। नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 11-12 दिसंबर तथा बीएससी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा 14 दिसंबर को कंप्यूटर आधारित ली गई थी। बता दें, नर्सिंग पाठ्यक्रम में नामांकन के लिए काउंसलिंग में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन तथा संस्थान व सीटें को लेकर विकल्प भरने की प्रक्रिया मंगलवार से शुरू हो गई है। जवाब ही भ्रामक था मंत्री बन्ना गुप्ता। झारखंड विधानसभा में भ्रामक उत्तर देने पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता फंस गए हैं। उन्होंने मंगलवार को विधायक सरजू राय के एक सवाल के जवाब में स्वीकार किया कि सदन में रखा गया उत्तर भ्रामक था। इसके लिए उन्होंने विभाग के अधिकारियों को जवाबदेह ठहराया। स्पीकर ने भी मंत्री को इस तरह की गलती नहीं दोहराने की नसीहत देते हुए कहा कि विभाग से आए जवाब को अच्छी तरह पढ़ने के बाद ही सदन में रखे। उन्होंने यह भी कहा कि वे विभाग द्वारा भ्रामक जवाब आने को गंभीरता से ले तथा इस पर अधिकारियों के साथ बैठक करें। झारखंड के सभी स्कूलों में 29 दिसंबर से बनेगा जाति प्रमाण पत्र। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य के सभी स्कूलों में बच्चों का जाति प्रमाण पत्र बनेगा। इसे लेकर छह माह का विशेष अभियान चलाया जाएगा। न केवल सरकारी बल्कि निजी स्कूलों में सभी कक्षाओं के बच्चों का जाति प्रमाण पत्र बनाया जाएगा। बता दें, मुख्यमंत्री विधानसभा में भाजपा विधायक नीलकंठ सिंह मुंडा द्वारा उठाए गए उस आरोप का जवाब दे रहे थे, जिसमें कहा गया था कि आरक्षित श्रेणी के बच्चे को निःशुल्क साइकिल वितरण के लिए राज्य सरकार द्वारा इस साल 5 मार्च को जो संकल्प जारी किया गया है, उससे बांग्लादेशी बच्चों को फायदा होगा। आठवीं बोर्ड के लिए आज से भरे जाएंगे ऑनलाइन आवेदन। आठवीं बोर्ड परीक्षा के लिए बुधवार से ऑनलाइन आवेदन भरे जाएंगे। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने 22 दिसंबर से 7 जनवरी तक ऑनलाइन आवेदन की तारीख तय की है। बता दें, इस संबंध में मंगलवार को अधिसूचना जारी कर दी गई है। आठवीं की दो टर्म में परीक्षा होनी है। पहला टर्म 10 से 25 जनवरी के बीच, वहीं दूसरा टर्म 10 से 25 जून के बीच निर्धारित है। सभी स्कूल के प्रधानाध्यापक जैक की वेबसाइट के माध्यम से स्कूल का यूजर आईडी और पासवर्ड का उपयोग कर आवेदन भर सकेंगे। बाइक सवार को बचाने में बस पलटी। रांची मुरी मार्ग पर जोन्हा काशीडीह के पास एक बाइक को बचाने के क्रम में बंगाल से रांची आ रही चंद्रिका नामक बस पेड़ से टकराकर बीच सड़क पर पलट गई। इस घटना में आधा दर्जन यात्री घायल हो गए। वहीं गंभीर रूप से घायल एक महिला और एक युवक को इलाज के लिए रिम्स रेफर किया गया, जबकि अन्य घायलों का स्थानीय डॉक्टरों से इलाज कराया गया है।
बाबूलाल मरांडी को नेता विपक्ष घोषित करने की याचिका पर सुनवाई। झारखंड विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष का मुद्दा झारखंड हाई कोर्ट पहुंच गया है। मंगलवार को हाई कोर्ट में बाबूलाल मरांडी को नेता प्रतिपक्ष घोषित करने की मांग को लेकर दायर दो याचिकाओं पर सुनवाई हुई। इस मामलों में अदालत ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद 12 जनवरी के पहले स्पीकर को शपथ पत्र के माध्यम से अपना जवाब देने का निर्देश दिया। बता दें, इस मामले की अगली सुनवाई 19 जनवरी को होगी। झारखंड के उत्पाद राजस्व को सुधारने की हो रही तैयारी। राज्य के अपने राजस्व स्रोतों में उत्पादन से मिलने वाली राजस्व की स्थिति सबसे खराब है। उत्पाद विभाग का वार्षिक लक्ष्य चौबीस सौ साठ करोड़ रुपए है। इसके मुकाबले अक्टूबर तक 848 करोड़ रुपए की वसूली हुई। यह वार्षिक लक्ष्य का चौंतीस प्रतिशत है। बता दें, राज्य के अन्य सभी राजस्व स्रोतों की वसूली 45 से 55 प्रतिशत के बीच है। उत्पाद राजस्व की खराब स्थिति देखते हुए अब फिर से उत्पाद नीति में बदलाव पर विचार हो रहा है। बता दें, राज्य सरकार का सुझाव छत्तीसगढ़ मॉडल की ओर है। छात्र छात्राओं के अटेंडेंस लगाने के लिए नई तकनीकी का होगा इस्तेमाल। गढ़वा प्रखंड के सभी बीआरपी एवं सीआरपी की बैठक मंगलवार को अधौरा स्थित प्रखंड संसाधन केंद्र में हुई। बैठक में विभागीय कार्यों की समीक्षा करते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिया गया। बैठक की अध्यक्षता करते हुए प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी तहमीना परवीन ने कहा कि सभी विद्यालयों के प्रधानाध्यापक अपने विद्यालयों के छात्र छात्राओं की उपस्थिति ई विद्या वाहिनी में दर्ज करना सुनिश्चित करेंगे। रांची में बेघरों को ठंड से बचाने के लिए नगर निगम की बड़ी पहल। रांची नगर निगम सर्दी के दिनों में बेघर लोगों के ठहरने के लिए राजधानी में चार नए रैन बसेरा तैयार करेगा। इसमें से दो नए रैन बसेरों का निर्माण होगा। यह रैन बसेरा आलीशान बनाए जाएंगे। यह रैन बसेरे दो मंजिले होंगे। इनमें महिला और पुरुष के अलग अलग ठहरने की व्यवस्था होगी। बता दें, इन दोनों रैन बसेरे के लिए रांची नगर निगम ने रेलवे स्टेशन के पास चुटिया में और कचहरी चौक के पास जमीन चिन्हित कर ली है। धन्यवाद।